वोट्स क्लास नेक्स हैं अंडर बाटर प्लांट जो पानी के अंदर प्लांट होते हैं जो प्लांट पानी के अंडर होते हैं उसको आप क्या बोलते हो अंडर बाटर प्लांट्स बोलते हैं जो ऐसे प्लांट्स होते हैं वो आपको पॉंट्स में मिल जाएंगे ठीक हैं और यहाँ पर पानी ज़यदा डिप नहीं होता डूंगा ज्यादा नहीं होती इसलिप यह मुविंग वार्टर में जहां से पानी बैटा रहता न वहीं पर भी हो जाते है जैसे पॉंड मेट हो गया यहां फिर टेप गरास अब देख सकते हैं पानी के नीचे ऐसे बान अब इनकी कि अदेप्टेशन मतलब जो स्पैशल फीचर उनके मारे में बात करेंगे जो प्लांट्स होते हैं उनके पत्ते होते हैं वो लंबे होते हैं बट थिन होते हैं पतले होते हैं ताकि पानी उनके बीच में से फ्लो कर सके बिना इनको तोड़े ठीक है नेक्स जो लीज होते हैं कि दूसरेई लीज के उपार बनाए होता जिसके तूब आपक्स को कम्प्लीट कर सकता है पर से पर नहीं होते हैं अगर बिघल यह चुको कि यह यह स्टेकंग आने कर ले ना डेक है फिल करा हुआ, special plant adaptation, कुछ ऐसे plants होती है, ठीक है, जिन में इनसे भी special तरह की features होती है, adaptations होती है, जैसे वो वाले plants जो marshy area, marshy area में जो साव एरिया में रहता है, जिससे दल-दल हो गाई, जहां फिर salt वाली area में, जहां पर जो मिट्टी है, उसमें salt मिला हुआ होता है, ठीक है, some plants live in marshy and salty areas, the soil here, यहां पर जो सावील होती है, इसमें बहुत ज़्यदा salt होता है, तो ऐसे में ज़्यदे plant तो ग्रो नहीं कर सकते हैं, लेकिन mangrove plant है, वो यहां पर जो सावील होती है, वहां पर ग्रो कर सकता है, ऐसे जो plants होती है, उनकी जो roots होती है, ठीक है, are not able to grow well, उनक इसे ग्रो नहीं कर पाती है, यहां फिर वो photosynthesis सास नहीं ले पाती, ठीक है, तो ऐसे जो plants की additional roots होती है, जिसको आप breathing roots भी बोल सकते हैं, कोई हमने plants देखे हैं, कि जो plant होता है, उसकी root नीचे भी होती है, यहां पर देख सकते हैं, उपर भी है root, जड़े उपर भी है, कई plant भी होती है, जैसे बरगत के में भी पेड होते हैं, तो वो पेड होती हैं, यहां पर तना तो पेड से एक additional यहां पर roots होती है, तो इसी की example है, तो वो जो additional roots होती है, आप इन्सेक्स के ब्रीफिंग रूट्स के बूल सकते हैं इसके तुछ वह सांस ले सकते हैं मतलब फोडो सिंथिस परसास में हैर्प घरती है यह वाली जो अब की रूट्स होती है next will plants that eat insects वोबल है प्लांट जो किडेखाते हैं ठीक है plants that eat insects उनको आप क्या बोल दो insecti वो insect कहाएंगे तो insecti वो जैसे venus flytrap और peach plant ऐसे प्लांट होते हैं दब्द यहां पे आके कोई insect बैठ जाता है ठीक है तो यह क्या करते हैं इनके बिश में थोड़ा से लिखोड होता है, वो आगे चला जाता है ठीक है, जैसे यहाँ पे वो प्लांट की तरफ देखते हैं, कि जो इनसेक्ट काफ़ी अट्रेक्ट होते हैं, वो यहाँ पे आके बैढ जाती है, तो एक दम से क्या हो जाता है? बंद हो जाता है, और जैस नेक्स डे फिल से खुल जाता है ठीक है नेक्स डे कोई और इंसेक्ट आएगा तो उसको भी खा लेगा इसलिए ऐसे प्लांट्स को क्या बोलते हो इंसेक्टिव और प्लांट्स बोलते हो